नमस्कार दोस्तों में राजयन दिवारी अब सभी लोगों का मेरे सिले जौतिश मंद्र में हारदेग स्वागत करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं कुछ टिप्स की देहिए दो चीज़ होती ही एक होती है टिप्स और एक पताइ टिक्स टिप्स जादे अच्छी होती है क्योंकि यह positive way में होती है एक सकारत का सोच वाले इंसान लोग इससे करते हैं और tricks आप जल्दी से कोई चीज को पाना चाहते हैं चाहिए वे कोई सभी हो negative way में लोग करते हैं उसको बोलते हैं tricks तो हम tricks की बात निकरें आज हम बात करें tips की और करें एक सब्सक्राइब को किस तरह से यूटिलाइज किया जाए कि आपके board exam बहुत अच्छे जाए मतलब आपके paper बहुत अच्छी जाए और आपके अच्छे percentage बले तो अगर आप भी जानना चाहते है कि वो tips कौन सी है और उसको use करने से या उसका utilize करने से आपके अच्छ tip number one आपको अपनी पढ़ाई का schedule जरूर बनाने चाहिए मतलब कुल मिला के पढ़ाई का time table जरूर बनाने चाहिए आपको पता होने चाहिए कि किस time पे आप कौन सा subject पढ़ेंगे कितनी देर पढ़ेंगे और जो आपको समय मिलता है पढ़ाई का उस समय को आप कैसे utilize करेंग को कम से कम 2-3 घंटे daily आपको देना ही पढ़ेगा तब ही जाके मैच के paper को बहुत अच्छे से कर पाएंगे टिप नमर 3 जो भी चेप्टर आपके complete हो गया है उनको आप regular revise करेंगे जैसे कोई भी चेप्टर आपके 4 चेप्टर हो गया है तो उनको 4 कर रिवाइस करें एक दिन में आपने एक चेप्टर किया है एक exercise किये तो उसी का आप रिवाइस करें डेली रिवाइस करें जब तक उसका revision होना जरूरी है टिप नमर 4 आप जब भी भी किसी test paper की practice कर रहे हो या question paper की practice कर रहे हो या कह सकते sample paper की practice कर रहे हो तो उसमें जो time given है उस time के according ही आप उसकी practice करेंगे और उसको solve करेंगे अगर वो two hours का है तो आप two hours में ही उसको complete करने की सुची वालकि उससे पहले complete कर करने की सुची तो जो भी given time है आप उसके अंदर उस paper को complete कीजिए कुछ बच्चे पुराने paper यानिके जो previous year के paper है या sample paper है उनकी तयारी करते है अब आपको माले में कि sample paper हो या previous year के paper हो three hours के होते है तो आप ये एक रूम में जाकर बेट जाए और ये सुची कि मैं exam हाल में बेटा हो और उस तरह से ही आप उस paper को solve कीजिए यानि उसे three hours का time दिया है तो आप three hours के पहले ही उसको solve करने की practice करिए अगर आप जब practice कर रहे हो उस समय अगर आपने वो तीन घंटे के paper को धाई गंटे में complete कर लिया तो exam में आप तीन घंटे में जरूर कर लोगे क्योंकि एक exam जब होता है तो उसका pressure अलगी होता है इसलिए जिस भी paper के आप practice कर रहे हो उसको यह सोचो कि मुझे इसको धाई गंटे में complete करना है tip no.6 आपको चाहिए कि आप जो previous year की जो tapas बच्चे हैं उनकी कापिया जो है उनकी जो answer sheet है वो net पे डली होती है आप उनको देखे कि उन बच्चों ने किस प्रकार से अपने questions लिखे थे अपने answers लिखे थे अगर आपको देखते हैं आपको पता चलेगा कि आपको भी उसी लिख दिया उसका कोई sense नहीं है तो आप उतना ही लिखे जिपना कि आपको बोला जा रहा है इसका मतलब अगर आप टापल बच्चों की कापी देखोगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से लिखना चाहिए tip no.7 आपको चाहिए कि आप अपना paper section number D से start करें section D पहले करे करेंगे फिर C करें फिर B करें फिर A करें अकसल लोग क्या होता है कि section A से start कर देते हैं और उससे करने से क्या होता है कि जो छोटे नमर के question वह पहले करते हैं उस पर टाइम ज्यादे consume हो जाता है और इस वेज़े से आपकी last के question है वो छूट जाते है इसलिए आप ध्यान र होता है paper का उसमें आपका D section complete हो जाना चाहिए फिर जो C section है वो आपके 50 मिनिट में complete हो जाना चाहिए जो भी जितने वी question C section में दिये हो वो आप try कीजिए कि वो 50 मिनिट में complete हो जाए फिर B जो section A यानि section B उसको try केजिए कि व थर्टी मिनिट या अधि हंटे में complete हो जाए और section A आप 25 मिनिट में complete करने का ट्राइए जी अगर आप इसा करते हो तो आप कम से कम 15 मिनिट अपने save कर पाऊगे उस 15 मिनिट में पूरे paper को फिर से देख सकते हो फिर से check कर सकते हो कोई question छूटा तो नहीं या कोई question गलत तो नहीं लिग दिया आप उस 15 मिनिट में पूरे question क पढ़ सकते हो उसको tip number 9 बहुत बार इससे देखा गया है कि कोई बच्चे किसी question में उलज जाते हैं माल लिजिए question number 13 कर रहे हैं या 16 कर रहे हैं या 13 number का question कर रहे हैं उसमें करते-करते उलज गया अब उसी में पढ़े रहते हैं उसी question को कर रहे जाते-कर आंसर आता ही और वो time उसमें खराब करते रहते हैं तो अगर आपके साथ कभी ऐसा हो कि कोई question आपको परेशान कर रहा हो और उसमें time जादे लग रहा हो तो थोड़ी देर के लिए उसको अलग रग दीजे मतला उस question को थोड़ी देर के छोड़ दीजे अपने अगला-वाला question कर दीजे वापस उस page पर जाए और उस question को complete कर लिजे टिप नमर 10 जब भी आप पढ़ने वेठे तो आप अपनी goal छोटे-छोटे set कीजे मतलब आप यह सोची कि मुझे इस 10 मिनिट में यह 5 question करना है इस आदे हिंटे में मुझे यह वाला portion complete करना है इस type से आप पने goal set करे होता क्या है कि आप बड़े-बड़े goal set कर लेते हो क्या goal set कर आपने कि मुझे आज 10 chapter करना है मुझे आज यह काम करना है यह सा मत करें क्योंकि वो कभी-कभी possible नहीं होता है और जब possible नहीं होता है तो आप निराश हो जाते हो और फिर पढ़ना छोड़ देते हो यहना कि उस दिर पढ़ जो कि आपको एक्जाम में बहुत ही फायदा करेंगे अगर आपने इन टिप्स को अजमाया तो मुझे आशा है कि आप इन टिप्स को जरूर अजमाऊंगे और अपना जो रिजल्ट है वो जरूर सुधार होगे तो कैसे लगा आपको यह वीडियो और इसमीदीगे जान करे अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे सचेले जोतिश्मान को सब्सक्राइब कीजिए आज के लिए इतना ही मितने एक नए वीशे के साथ तब तक आपने ही खुश और मुझे दीजा गया चाहिए